हेलो एवरीवन, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है Studycoach91 के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, अमर उजाला की तरफ से एक लेटेस्ट अपडेट आ रही है पॉलिटेक्निक कर रहे सभी छात्रों के लिए। यहाँ पर आप सभी लोग डेट देख लीजिए, 3 मार्च 2022, यानी आज की डेट के न्यूज़पेपर है, ठीक है। तो दोस्तों अपडेट क्या है यहाँ पर आप लोग देख लीजिए, पढ़ाई सम सेमेस्टर की और परीक्षा की तैयारी विषम की। दोस्तों पूरी जानकारी आप लोग को इस वीडियो में मिलेगी। और यहाँ पर दोस्तों रिप्लाई में जो है मिस्टर सुनील कुमार सोनकर सर ने भी बताया है। तो ये सभी बातें आप लोग जानने के लिए वीडियो के साथ पूरे एंड तक बने रहिएगा दोस्तों। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि Studycoach91 के नए YouTube channel Studycoach91 Support को आप सभी लोग सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों Studycoach91 YouTube channel की मोनेटाइजेशन को जो है डिसेबल कर दिया गया है। तो भाई आप सभी लोगों से मेरी विनम्र निवेदन है कि उस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हो सकता है आगे चल करके इस चैनल पर वीडियो जो है कम मिले या फिर वीडियो ना भी मिल सकते हैं, ठीक है। तो आप सभी लोग उस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, जिससे आप लोग हमेशा अपडेट होते रहिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों मेन हेडिंग दी गई है पढ़ाई सम सेमेस्टर की और परीक्षा की तैयारी विषम की। तो देख लेते हैं क्या है पूरी अपडेट। मझधार में पॉलिटेक्निक के छात्र घटने लगी उपस्थिति, ठीक है। फार्मा के छात्र अजीत राय ने बताया कि कोरोना की वजह से पढ़ाई ठीक से नहीं हो पाई, अब ऑफलाइन परीक्षा होनी है, इसकी तैयारी भी करनी है, जबकि अगले कक्षा की भी पढ़ाई चल रही है, इससे परीक्षा की तैयारी में खलल पड़ रहा है। बिल्कुल दोस्तों, अब इधर क्लास चल रही है, आप लोगों की एग्जाम भी है विषम सेमेस्टर की। विषम सेमेस्टर की एग्जाम कितने दिन बचा है? लगभग ज़्यादा से ज़्यादा 18 से 20 दिन। तो भाइयों इसमें जो है छात्र क्या करेंगे यार, इवन सेमेस्टर का पढ़ाई करेंगे, आपकी क्लास करेंगे, या फिर अपने आगे एग्जाम और सेमेस्टर की एग्जाम की तैयारी करेंगे, ठीक है। इसके बाद में एक छात्र और बोले हैं, मैकेनिकल के छात्र संदीप रस्तोगी ने बताया कि जिस सेमेस्टर की परीक्षा है उसी सेमेस्टर की पढ़ाई चल रही होती तो अनुपस्थिति होने की नौबत नहीं आती। अब परीक्षा नज़दीक है तो उसकी तैयारी के लिए अगली कक्षा की पढ़ाई से कुछ दिनों के लिए ब्रेक ले लिया है, ठीक है। दोस्तों आज मैं आप सबको बहुत ही बढ़िया एप्लीकेशन के बारे में बताना चाहता हूं जो कि डेली हंट द्वारा बनाई गई है। इस साल डेली लर्न ने आई अचीव स्कॉलरशिप एग्जाम रखा है, जिसमें पार्ट लेकर आप laptop, mobile phone, smart watch भी जीत सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक करके जल्द से स्कॉलरशिप में रजिस्टर कीजिए और पाइए 50 करोड़ की स्कॉलरशिप जीतने का मौका। दोस्तों इसकी सबसे बड़ी खूबी यह है कि पहली बार किसी ने बड़े शहरों के साथ साथ छोटे शहरों और ग्रामीण भागों तक क्वालिटी एजुकेशन पहुंचाने का निर्णय लिया है। और यहाँ इंग्लिश के साथ साथ हिंदी माध्यम में भी पढ़ सकते हैं। डेली लर्न जल्द ही अपना ऐप भी लाने वाला है, जहां आपको live classes, study notes, test series और क्विजेज भी मिलेंगे। तो आप वेट किसका कर रहे हैं? लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, रजिस्टर कीजिए और इनाम जीतिए। यानी कि छात्र दोस्तों ब्रेक ले रहे हैं, यानी कि अनुपस्थित हो रहे हैं, क्लास नहीं। यहाँ पर फुल जानकारी नीचे भी दिया गया है, तो चलिए देख लेते हैं क्या है पूरी जानकारी। पॉलिटेक्निक के छात्र बीच मझधार में फंस गए हैं। जो छात्र सम सेमेस्टर की पढ़ाई कर रहे हैं वे विषम सेमेस्टर की परीक्षा की भी तैयारी कर रहे हैं। परीक्षाएं 22 मार्च से ऑफलाइन होनी है, जिसमें लखनऊ के 15,000 से ज़्यादा और प्रदेश में 4 लाख छात्र बैठेंगे, ठीक है।
दोस्तों 22 तारीख से आप लोगों का एग्जाम है, ये मैटर आप लोग जानते होंगे, इसमें कोई समझाने वाली बात नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है, परीक्षा नज़दीक आते ही संस्थानों में छात्रों की उपस्थिति कम होने लगी है। मामूली बात है भाई, कोई भी छात्र रहेगा वो अपनी ऑड सेमेस्टर की तैयारी करेगा या फिर अभी इवन सेमेस्टर की, भाई जो सामने है उसको तो पहले देखेगा ना, ठीक है। उसके बाद में देखिए उनकी मांग है कि जब दो हफ्ते बाद परीक्षा है तो अगली कक्षा की पढ़ाई बंद कर दी जाए। बिल्कुल सही भाई, अगली कक्षा की पढ़ाई यार इवन सेमेस्टर के छात्र दो हफ्ते करेंगे, फिर ऑड सेमेस्टर का एग्जाम देंगे तो उनकी एग्जाम पर क्या इफेक्ट पड़ेगा आप लोग खुद सोच सकते हो, ठीक है। पॉलिटेक्निक की विषम सेमेस्टर, बैक पेपर और मल्टी पॉइंट एंट्री एवं क्रेडिट सिस्टम की परीक्षा जो है 22 मार्च से है। पहले ये परीक्षाएं 20 जनवरी से प्रस्तावित थी, लेकिन कोरोना के चलते स्थगित कर 15 मार्च से प्रस्तावित की गई थी। फिर 22 मार्च से प्राविधिक शिक्षा परिषद ने कार्यक्रम जारी कर दिया, ठीक है। विभाग ने पूर्व में परीक्षा स्थगित करते हुए गत 22 जनवरी से सम सेमेस्टर की कक्षाएं ऑनलाइन चलाने के निर्देश दिए थे, ठीक है। कोरोना कम होने के बाद 8 फरवरी से सम सेमेस्टर की ऑफलाइन कक्षाएं शुरू हुई, ठीक है। दोस्तों 22 जनवरी से आप लोग की इवन सेमेस्टर की ऑनलाइन क्लासेस चल रही थी, लेकिन भाई कोरोना मतलब ख़त्म हुआ, कम हुआ, उसके बाद में आप लोगों की ऑफलाइन क्लासेस चालू हो गई, जो कि स्टार्ट हुई आप लोग की कब से, 8 फरवरी से। ऑफलाइन क्लासेस आप लोग के यानी कॉलेज वगैरह खुल गए, वहाँ पर पढ़ाई होने लगी, ठीक है। उसके बाद में दिया गया जो छात्र 22 मार्च से शुरू होने वाली परीक्षा में बैठेंगे वे एक महीने से अगला कक्षा सम सेमेस्टर की पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है। इससे छात्र अब कक्षाओं से दूर बना रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों भाई मामूली बात है, कोई भी छात्र रहेगा यार जो सामने रहेगा उसको देखेगा, या फिर इवन सेमेस्टर उसके लगभग दो आ, महीने बाद होगा कि उसको देखेगा, ठीक है। मामूली बात है भाई, पहले सभी छात्र ऑड सेमेस्टर की अब तैयारी करेंगे, उसके बाद में इवन सेमेस्टर की तैयारी करेंगे, ठीक है। तो इसमें बताया जा रहा है कि सात छात्र जो है अनुपस्थिति हो रहे हैं। अब यहाँ पर दोस्तों सुनील कुमार सोनकर सर जो कि bteup के सचिव, उनका रिप्लाई क्या है, सभी संस्थान सुचारू रूप से खुल गए हैं और ऑफलाइन कक्षाएं पूर्ण रूप से चल रही हैं। सेमेस्टर को अपने समय पर सुचारू रूप से संचालित करने पर कक्षाएं प्रारंभ कर दी गई हैं। सुनील सोनकर, सचिव प्राविधिक शिक्षा परिषद, ठीक है। दोस्तों आज के इस न्यूज़पेपर में यही अपडेट आप सभी के लिए आया है। आशा है आप लोगों को अपडेट समझ में आया होगा, ठीक है। दोस्तों मैं सजेस्ट करूंगा कि आप सभी लोग यार ऑड सेमेस्टर की तैयारी करो, ठीक है, और इवन सेमेस्टर की अब ब्रेक कर दो तो काफ़ी अच्छा है, लेकिन आपकी मर्जी भाई, जो आपको सही लगे वो कीजिए, क्योंकि आपको आपसे अच्छा और कोई नहीं जानता, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आशा है वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और हाँ दोस्तों, मेरे नए YouTube channel Studycoach91 support को आप सभी लोग सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं फिर हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।